तो आज हमारा टापिक है निमोनिया तो सबसे पहले हम निमोनिया की परिवाशा देखते हैं कि निमोनिया होता क्या है तो निमोनिया एक ऐसी कंडिशन होती है जिसमें जो लंग्स की जो पैरनकाइमल सेल्स होती है जिससे लंग्स बना हुआ होता है उनको हम पैरनकाइमल सेल तो सबसे पहले एक मेन कारण होता है उसको हम बोलते हैं बैक्टेरियर इंफेक्शन तो उसमें पर्टिकुलर बैक्टेरिया होता है स्ट्रेप्टो कोकस निमोनिया तो उससे क्या होता है यह पर्टिकुलर बैक्टेरिया ऐसा होता है जो निमोनिया कॉस करता है तो उसके हमारे causes हो सकते हैं ठीक है और एक सबसे बड़ा फेक्टर एक और होता है एक होती है immunocompromised condition तो immunocompromised condition क्या होती है एक तो natural immunocompromised condition होती है जैसे कि जिसमें हमारी जो body की जो immunity है वो automatically मतलब किसी भी disease condition की वज़े से अपने आप ही surprised हो जाती है तो उसमें एक example हम ले सकते हैं जैसे कि AIDS ठीक है acquired immunodeficiency syndrome तो यह एक AIDS ऐसी बीमारी होती है ऐसी disease होती है जिसमें क्या होता है जो हमारी body की जो immunity होती है वो उस बीमारी की वज़े से कम हो जाती है ठीक है क्योंकि easily उस बीमारी के time पर easily कोई भी bacteria हमारी body में enter करके disease cause कर सकते हैं या किसी भी चीज से easily हमें infection हो सकता है और एक होती है artificial immunocompromised condition तो उसमें क्या करते हैं जब हमें किसी भी body में organ transplant करना होता है तो क्या होता है जब एक organ जो भी हमारी body के लिए foreign substance है मनना किसी और की body का organ हमारी लिए foreign substance होगा हमारी body заключ होगा हमारी body के लिए तो उस organ के damage होने के chances है तो उसमें क्या करेंगे हम body की artificially जो immunity है उसको lose करा मतलब compromise या suppress करा देंगे artificial drugs देके मतलब बाहर से drugs देके या ऐसी medicines देके तो उस condition को हम बोलते है immunocompromised condition जब body उस stage में होती है immunocompromised condition के stage में रहती है तो easily कोई भी bacteria या वायरस एंटर करके हमारी body में disease cause कर सकता है तो pneumonia भी cause हो सकता है हमारी body में ठीक है उसके बाद में हम देखते हैं चिकचिये लक्षन ठीक है जिसको हम clinical manifestations बोलते हैं तो और एक और language में हम इसको sign symptoms बोल सकते हैं तो pneumonia के sign symptoms क्या होंगे सबसे पहले fever होगा जो की 101 knots से जादा होगा ठीक है और उसके बाद में dysnea हो सकता है जब हमारी lungs के cells हैं उनमे inflammation है तो inflammation होने की बज़े से obstruction भी होगा तो dysnea हमें देखने को मिलेगा टैकीपनिया हो सकता है मतलब हमारी जो breathing rate है वो increase होने को मिल सकते है ठीक है उसके बाद में bradycardia हो सकता है productive cuff हो सकता है तो productive cuff में हम दो चीज़े include करते हैं एक mucus यह sputum होता है और एक cuff होता है तो जब उन दोनों को cuff और mucus जब एक साथ में produce होते है तो उसको हम productive cuff बोलते है ठीक है इसके बाद में हम देखेंगे के diagnostic evaluation क्या क्या कर सकते हैं मतलब की नैदानिक परिक्षण अगर हमारे पास कुछ भी patient आता है जिससे जिसमें हम हमें pneumonia के साइने सिम्टम्स देखने के लिए मिल रहे हैं तो फिर हम उसके लिए क्या ऐसे नैदानिक परिक्षण या मूल्यांगन करेंगे जिससे क्या होगा हमें confirm हो जाएगा यह मरीज यह patient यह व्यक्ति जो हैं वह pneumonia से ग्रश्तित हैं या pneumonia उनको हो रखा है तो सबसे पहले हम करें है थोरो हिस्ट्री टेकिंग लेंगे उनसे क्योंने कब से प्रॉब्रम हो रही है ऐसा जैनेटिकल भी हो सकता है कभी हिस्ट्री में किसी को यह डिसीज कंडिशन हो तो इस patient को भी हो सकती है ठीक है उसके बाद में हम फिजिकल एक्जामिनेशन करेंगे हम साउंड सुनेंग तो हम ब्रॉंकोस्कोपी में हम देखते हैं क्या होता है एक ट्यूबलाइक स्ट्रक्चर होता है जिसके एक एंड पे क्या लगा होता है कैमरा फिट होता है तो उसे हम अपने लंग्स के अंदर डालते हैं insert करवाते हैं उससे हमें कामरे के थू हम एक LED में सब कुछ देख सक तो सबसे पहले अगर किसी मरीश को डिस्निया हो रहा है तो सबसे पहले हम उसको ओक्सियन थेरपी प्रवाइड करने के बाद में अगर व्यक्ति को फीवर है तो हम उसको एंटीपायटिक्स प्रेस्क्राइब करेंगे देन उसके बाद में एंटीपायटिक्स प्रेस्क्राइब करेंगे क्योंकि अगर यह पर्टिक्लर बैक्टेरिया स्टेप्टोकस नेमोनिया के त्रू हो रहा है यह इंफेक्शन तो हम उसको पर्टिक्लर एंटीपायटिक एंटमिनिस्टर करेंगे इसके बाद में हम mucolytics, تو mucolytics क्या होता है, अगर हमारी Chem in chest में molar congestion हो रहा है, तो decongeため mucolytics क्या करता है, micolytics जो mucus होता है, उसको तोड़कर बाहर निकालने में काम करता है, क्या होता है, जो microf होता है, गो productive cuff होता है उसको बाहर निकालते हैं, ठिक है? अगर पेन है किसी पेशल को चैस्ट वगरा में पेन होड़ा तो महनाल जैसिक्स भी अड्मिनिस्टर कर सकते हैं इसके बाद में हम देखते हैं सर्जिकल मैनेजमेंट ठीक है और सल्य चिक सकब प्रवन्दन तो मिमाञ एक ऐसी कंडिशन जिन में कोई भी वय वास्ता की जरुत नहीं कड़ती है यह लेकिन हो सकता है कि मैंणिया ध्यान ना देने पर कोई अधर बीक्रीघर डिसिस और लिग मेनेजमेंट करना पड़ा पड़ा परिवाशा के लिए भी तक कोई भी शर्जिकल मैनेज्मेंट की नहीं पड़ी है तो आज की चलास में हमने रीजर मासैऑ कि सलेपकर परिवाशा देखने के बाद में हमने ने clearly की हमट्रीश की कारें किया अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं थैंक यू